Hi everyone, welcome to Abhimanyu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To the Point. एक ऐसी सीरीज जहां पे हम लोग Current Affairs की बात करते हैं बहुत ही To The Point तरीके से फॉर your prelims examination कि ऐसे कौन-कौन से सवाल हैं जो कि आपके प्रीलिम्स के अंदर आपसे पूछे जा सकते हैं। उन्हीं चीजों को शॉर्टलिस्ट किया जाता है और आपके पास हर वीडियो में एक पर्टिकुलर टॉपिक को लेके आया जाता है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंडिया बांग्लादेश का first cross border pipeline project, right. अब क्योंकि इसमें, अ, हमारा इंडिया का एक नेबर, एक मेजर, एक कंट्री इन्वॉल्व है, दूसरा ये first, it is first of something, तो वो इन्वॉल्व है। इसको हम दो तीन एंगल से इस वीडियो में कवर करेंगे कि ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट क्या चीज है, दूसरा इंडिया और बांग्लादेश में एनर्जी से रिलेटेड, अ, क्या रिलेशन है एंड वाई बांग्लादेश, राइट। चलिए शुरू करते हैं टॉपिक आज का। It is the India Bangladesh friendship pipeline, IBFP, right. तो क्या ऐसा कॉन्टेक्स्ट है कि अभी prime minister of India and Bangladesh ने, अ, रिसेंटली इनॉग्रेट किया आईबीएफपी को in a virtual mode, right. और, अ, अगर तो आप कोई स्टेट एग्जाम दे रहे हैं, अ, फॉर एग्जांपल एचसीएस आने वाला है या कुछ ऐसा है, there is a minor minor minute chance कि वो वर्चुअल मोड इस, इस चीज के ऊपर सवाल डाल दे, एक स्टेटमेंट डाल दे कि इनॉग्रेशन हुई थी, कहाँ पे हुई थी और कोई लोकेशन डाल दे, है ना, पर ये वर्चुअल मोड में हुआ है, बहुत कम चांस है उसका। देर आर, uh, इंस्टेंसेस, uh, जहाँ पे, uh, H P S, Himachal Pradesh admin services, तो हिमाचल के एडमिन सर्विसेज के अंदर इस टाइप का टेढ़ा सवाल आ जाता है। बट हम चलते हैं हम अपने मेन कॉन्टेक्स्ट के ऊपर कि क्या है ये। It is the first cross border energy pipeline between India and Bangladesh. एक बार आप थोड़ा सर्च कीजिए, अगर आपको ऑलरेडी पता तो वेरी गुड। ये अगर first cross border energy pipeline between India and Bangladesh, India की एक्चुअल में फर्स्ट कौन सी है जो कि क्रॉस बॉर्डर है, right. This is not the first, it is the second project जो कि बांग्लादेश के साथ में फर्स्ट है, लेकिन ओवरऑल सेकंड है। तो फर्स्ट प्रोजेक्ट कौन सा है वो आप जरूर एक बार कमेंट में, अ, लिख के बताइए। The project is borne by the government of India under grant assistance to Bangladesh, यानी कि इसका जो खर्चा है वो कौन उठा रहा है, that is the government of India, वो इसका खर्चा उठा रही है, राइट। तो ये कहने का मतलब है इसका। चलिए आगे देखते हैं। 2018 में इनिशिएट हुई थी ये, है ना, और क्या इसका मकसद था कि हम 1 M M T P A, 1 million metric tons per annum, यानी कि 1 मिलियन मैट्रिक टन एक साल में हमने इस पाइपलाइन के थ्रू पर साल हमने वहां पे भेजना है ऑफ क्या, high speed diesel HSD in north west Bengal districts, right. उसके थ्रू के ये जो, अ, प्रोजेक्ट है ये, ये करने के लिए यहाँ पे इंस्टॉल्ड है। अब एक बारी मैप देखेंगे तो अभी हम वैसे इसका ओरिजिनल वो देखेंगे तो मैप में भी आपको और समझ में आएगा कि ये जो, अ, सिलीगुड़ी है, ये कहाँ पड़ता है ये आपको पता है, ये इंडिया में है, है ना, वेस्ट बंगाल में ये पड़ता है। And this is Dinajpur, right, this is in Bangladesh. तो बेसिकली ये यहाँ से कनेक्टेड है, ये पाइपलाइन इधर को कनेक्ट करेगी, यहाँ पे पाइपलाइन इतनी बनेगी। एक जो आप और चीज देख रहे हैं, ये अगर आपको मैप में दिख रहा होगा, ये वाली लाइन, ये पाइपलाइन नहीं है। व्हाट इज दिस इज कि ये नुमालीगढ़ से, नुमालीगढ़ जो हमारी रिफाइनरी है, नुमाली कहाँ पे है नुमालीगढ़, इट इज इन असम। तो असम की जो रिफाइनरी से आएगा वो सिलीगुड़ी यहाँ पे, और इसके बाद में थ्रू पाइपलाइन वो दीनजपुर जो कि है पार्वतीपुर डिपोट, वहां पे जाएगा ये जो हमारा एचएसडी है, हाई स्पीड डीजल। अब जो सवाल है वो किस किस चीज के ऊपर बन सकता है, एक तो ये जो हमने लोकेशंस देखी हैं इसके ऊपर सवाल बन सकता है, एक तो यहाँ लोकेशंस के ऊपर सवाल बन सकता है। दूसरा सवाल क्या बनेगा कि हमने भेजना क्या है वो बनेगा, और तीसरा कि कॉस्ट, वो बोल देंगे कि बांग्लादेश और इंडिया के बीच में फिफ्टी फिफ्टी कॉस्ट है या नाइन्टी टेन कॉस्ट है, वो इस टाइप की कोई चीज बोल देंगे चेंज करने के लिए, बट नहीं, the cost is borne by the government of India. और किस बेसिस पे, ग्रांट बेसिस पे, ठीक है। और ये एक जेनरिक स्टेटमेंट है कि हम पाइपलाइन क्यों ही बनाते हैं, क्यों लगाते हैं। This will reduce the cost, time and the carbon footprint of the supply. जो हम सप्लाई कर रहे हैं उसके उस एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के अंदर जितना भी चीज इन्वॉल्व है, चाहे वो टाइम का खर्चा हो, चाहे वो पैसे का खर्चा हो, या फिर वो कार्बन फुटप्रिंट हो, वो सारी चीजें जो है इसकी रिड्यूस होती हैं जब हम पाइपलाइन के थ्रू भेजते हैं, क्योंकि पाइपलाइन एक आपका इंफ्रा प्रोजेक्ट की तरह होता है। ये देखिए, the project involves construction of 130 kilometres long pipeline that will connect Siliguri in West Bengal and Parbatipur in Dinajpur district of Bangladesh. एक, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके ऊपर सवाल पूछा जा सकता है, मतलब थोड़ी statement wise, not in the way की किलोमीटर वाइज नहीं पूछेंगे, वो स्टेटमेंट पूछ लेंगे कि the major stretch lies in India या major stretch lies in Bangla Bangladesh, है ना, कोई इस टाइप का सवाल आपको देखने को मिल सकता है। Of the total stretch six kilometre will be in Indian side and remaining 124 kilometre will be in Bangladesh. ये आपको अलग अलग जगह पे अलग अलग देखने को मिलता है। मैं दो तीन अखबारों में देखा था, एक में कुछ था, एक में कुछ था, थोड़ा डिफरेंस थी स्टेटमेंट में, है ना। तो अब मेन मेन इसका जो मुद्दा यही है कि इंडिया में लगभग छः सात किलोमीटर के आसपास की पाइपलाइन रहेगी और रिमेनिंग 124 किलोमीटर कहाँ रहेगी, वो बांग्लादेश के अंदर रहेगी। और पैसा कौन पे कर रहा है, इंडिया पे कर रहा है ग्रांट बेसिस पे। Indian leg of the pipeline project will be implemented by Assam based Numaligarh Refinery Limited, जो मैं आपको पहले बता रहा था, जो हमने स्टार्टिंग में मैप में देखा था ना, जहां से वो आ रहा है, दिस वन, ओके दिखाता हूँ आपको, दिस वन जो आपकी स्क्रीन से बाहर जा रहा होगा, ये मैप इस तरीके से लगाया है। तो यहाँ से नुमालीगढ़ रिफाइनरी से।
है ना? तो क्या लिखा है, Indian leg of the pipeline project will be implemented by Assam based Numaligarh Refinery Limited and Bangladesh leg will be implemented by Bangladesh Petroleum Corporation. ठीक है जी। This is the second cross border energy pipeline between India and its neighbouring countries. मैं आपको वही बोल रहा था कि पहले वाला क्या है उसको प्लीज आप जरूर कमेंट में लिखिए और उसके बारे में थोड़ा सर्च भी कीजिएगा कि उससे क्या ट्रांसपोर्ट करना चाह रहे हैं, है ना, और उसमें अड़चने क्या आई हुई हैं, वो सारी चीज़ें आप जरूर देखिए, क्योंकि ये पाइपलाइन वाली जो चीज़ है ये दोबारा से एक्टिव हुई है और देयर इज अ चांस कि इसके अंदर आपको सवाल देखने को मिल सकता है। Other projects by India to help Bangladesh, इसमें से दो चार मेजर मेजर प्रोजेक्ट्स हैं जो हम देखने वाले हैं यहाँ पे। मेन है that is the Godda thermal plant in Jharkhand, वो सप्लाई करता है बांग्लादेश को इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, एक हमारा फैक्ट इंपॉर्टेंट ये है, तो ये भी आपको डायरेक्टली पूछा जा सकता है एज स्टेटमेंट, या फिर वो ये पूछ लेंगे कि which of the following, uh, thermal power plant supplies the electricity to Bangladesh, तो that is the Godda thermal power plant, कहाँ है? झारखंड के अंदर है। ठीक है, दूसरा देखिए, the Maitree super thermal power plant in Bangladesh is built under a concessional finance scheme offered by India to Bangladesh. क्यों ये इंपॉर्टेंट है? इंडिया उसको कंसेशनल फाइनेंस दे रहा है। कंसेशनल फाइनेंस क्या होता है कि या तो उसके अंदर आपकी रीपेमेंट की जो अवधि है, जो ड्यूरेशन है वो बहुत ज्यादा होती है, है ना, 99 इयर्स के लिए आपने लोन दे दिया, या फिर जो उसका इंटरेस्ट रेट होता है वो ना के बराबर होता है, 0.1% टाइप, राइट। क्यों ये इंपॉर्टेंट है? दैट इज बिकॉज बांग्लादेश का ये लार्जेस्ट पावर प्लांट होने वाला है। इसके अलावा इंडिया ने बांग्लादेश के साथ में 50-50 पार्टनरशिप के अंदर एक जॉइंट वेंचर भी किया है, that is Bangladesh India friendship power company limited, right. तो ये तीन चीजें हैं जो, uh, अदर देन दी पाइपलाइन वो इंपॉर्टेंट है, राइट। और अगेन जैसा कि हम To The Point में कोशिश करते हैं कि आपको To The Point तरीके से आज का करंट, जो करंट अफेयर है वो प्रोवाइड किया जाए। And that is all for today. My name is Rohit Garcha, thanks for watching. This is To The Point and you are watching abhimanu IAS.